Friends, welcome to my channel learn with kiru. आज हम पढ़ेंगे मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के बारे में। इस चैप्टर में हम इस चैप्टर को डिटेल में समझेंगे। इस वीडियो में हम इस चैप्टर को डिटेल में समझेंगे कि कैसे हम न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं, कितने तरीके हो सकते हैं। ठीक है, अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो यहाँ पे वर्ड दिया गया है सेंट्रल। सेंट्रल मतलब क्या होता है, जैसे कोई भी ये सर्कल है, इसका जो ये बिंदु होता है, जो ये पॉइंट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, सेंटर बोलते हैं इसका। ठीक है, तो सेंट्रल मतलब बीच का, टेंडेंसी मतलब किसी चीज़ की प्रवृत्ति। तो कहते हैं कि हमें पता है कि बहुत सारे डाटा होते हैं जो हमें कंफ्यूज कर देते हैं क्योंकि हम उनको एकदम से समझ नहीं पाते। तो जो सेंट्रल टेंडेंसी होता है वो क्या होता है, वो एक सिंगल फिगर होता है जो कंप्लीट जितने भी डाटा होते हैं या पूरे यूनिवर्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो जो सिंगल फिगर जो रिप्रेजेंट करता है होल सेट ऑफ डाटा को, उसे क्या बोलते हैं हम, एवरेज। एवरेज को ही हम मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी या मेजर्स ऑफ लोकेशन बोल सकते हैं। ठीक है, तो एवरेज क्या है, एक सिंगल फिगर होता है जो पूरे ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। अब बात आती है कि भाई पर्पज़ क्या है या फंक्शंस क्या है कि एवरेज क्या है, एवरेज को क्यों निकालते हैं, एवरेज का क्या पर्पज़ है। तो पहला तो ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे देता है, क्योंकि हमें पता है कि बहुत सारे डाटा होते हैं और उनको समझना इतना आसान नहीं होता। तो क्या कहता है कि जो एवरेज होता है ना, वो उनको एक सिंपल और सिस्टमेटिक मैनर में प्रेजेंट करने में, उनका एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देने में हमारी हेल्प करता है। ठीक है, एक टाइप से कहें तो ये उनको इतने सारे डाटा को एक सिंगल फिगर में प्रेजेंट करने में हमारी मदद करता है। जो एवरेज होता है ना, वो कंपैरिजन करने में भी हेल्पफुल होता है। कहता है कि जो अब लगा लो आपने ना एक सेट ऑफ डाटा लिया या, और दूसरा सेट ऑफ डाटा लिया, तो आप ये कंपेयर करके पता कर सकते हो कौन सा सेट ऑफ डाटा अच्छा है। जैसे हम हमारे देश की जो पर कैपिटा इनकम है उसको यूएसए की पर कैपिटा इनकम से कंपेयर करके देखें, भाई हमारे देश में कितनी गरीबी है, कि हम कितना कमा रहे हैं यूएसए के पीपल्स के कंपैरिजन में। ठीक है, ये पॉलिसीज़ बनाने में भी हेल्प करते हैं। लगा लो एवरेज की हेल्प से हमें ये पता चल गया कि हमारे देश में भाई लोगों की सिचुएशन क्या चल रही है, तो उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट पॉलिसीज़ बना सकती है। ये स्टैटिस्टिकल एनालिसिस का एक बेस होता है। बेस का मतलब होता है आधार, कि उसके बेस पर ही हम कैलकुलेशन वगैरह करते हैं, क्योंकि ये एक फिगर होता है जो पूरे ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, और ये पूरे यूनिवर्स को रिप्रेजेंट करता है। कैसे? क्योंकि हम भाई पूरी पॉपुलेशन को तो एक साथ लेके नहीं चल सकते, समझ नहीं सकते, तो वहाँ पे हम कुछ फिगर्स को लेके चलते हैं और वो ही फिगर होता है ना, वो पूरे ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, और जो एक अच्छा एवरेज होगा उसके क्या फीचर होंगे भाई, इजी होगा समझने में, आसान होगा निकालने में भी, और यूनिकली हम उसको डिफाइन कर सकते हैं, जो सारी ऑब्जर्वेशंस पर बेस होगा। ठीक है, और जो एक्सट्रीम वैल्यूज़ होती है ये उनसे भी अफेक्ट नहीं होता। ठीक है, क्योंकि इसमें हम सारे ऑब्जर्वेशंस का इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो एक्सट्रीम वैल्यूज इस पर कोई इफेक्ट नहीं डालती। और ये कैपेबल होता है एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के लिए। एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट का क्या मतलब होता है कि हम बार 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 इस पर कैलकुलेशन कर सकते हैं। ठीक है, अब बात आती है टाइप्स ऑफ एवरेज, तो दो प्रकार का होता है, मैथमेटिकल और पोजीशन। मैथमेटिकल जब जहाँ पे हम मैथ की कैलकुलेशन करके चलते हैं तो ये तीन होते हैं, ए arithmetic mean, geometric mean और Harmonic mean. और पोजिशनल मतलब जो सिर्फ पोजीशन के बारे में बताते हैं, जहाँ पे इतनी ज़्यादा आप कैलकुलेशन इन्वॉल्व नहीं करके रहते, जैसे कि median है, mode है, ठीक है। arithmetic mean मतलब एवरेज, geometric mean जो एनथ रूट होता है किसी भी इक्वेशन का, और Harmonic mean मतलब जो रेसिप्रोकल होता है, और median मतलब बीच का, और mode जो बार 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 फ्रीक्वेंटली रिपीट होते हैं उनको हम mode बोलते हैं। तो arithmetic mean क्या होता है, इसको हम मीन बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम कैसे निकालते हैं, जितनी भी वैल्यूज़ दी गई है उन सभी का टोटल अपॉन में number of values, number of item जो भी है, ठीक है। इसको निकालने के अलग अलग तरीके होते हैं, एक सिंपल arithmetic mean, एक वेटेड arithmetic mean. तो सिंपल arithmetic mean क्या होता है, जिसको हम अलग अलग सीरीज़ के अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं। तो जैसे इंडिविजुअल सीरीज़ क्या होती है, जहाँ पे हमें नॉर्मल डाटा दिया गया होता है, वहाँ पे हम डायरेक्ट मेथड का यूज़ करके कैसे निकालेंगे कि जितनी भी हमें जो भी आइटम्स है वो दिए गए उन सभी का टोटल और अपॉन में नंबर ऑफ आइटम्स। तो यहाँ पे जैसे हमें टेन स्टूडेंट दिए गए तो एन क्या हो गया हमारे टेन, और उनके मार्क्स दिए गए मतलब पॉकेट अलाउंस दिया गया है तो उन सभी का टोटल। इसको हम जब पॉकेट अलाउंस के टोटल को जब हम नंबर ऑफ स्टूडेंट से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा मीन। ये हमारा डायरेक्ट मेथड है। फिर इसमें होता है एक शॉर्टकट मेथड या अज्यूम मीन मेथड। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, एक अज्यूम मीन लेके चलते हैं और उसको लेस करके हमारी जो मतलब जैसे पॉकेट अलाउंस वगैरह था उससे तो हमें क्या मिल जाता है, डिविएशन मिल जाता है। उस डिविएशन का जो सम होता है उसको हम नंबर ऑफ टर्म से डिवाइड करते हैं। तो ये यहाँ पे देखो हमें क्या करना है, पॉकेट अलाउंस दिया गया था तो हमने क्या किया, यहाँ से एक एवरेज मतलब एज्यूम मीन मान लिया, कुछ भी हो सकता है, आप कोई भी वैल्यू ले सकते हो। और फिर इस एक्स में से हमें वो एज्यूम मीन घटाना है, जो वैल्यूज आए उनका सम करना है, ठीक है। और फिर क्या करना है, इस फॉर्मूले का यूज़ करना है। तो क्या होगा, ये ए का मतलब होता है अज्यूम्ड मीन, ठीक है, और ये हमारा जो डिविएशन है उसका सम और अपॉन में नंबर ऑफ टर्म। फिर डिस्क्रीट सीरीज, इसमें भी आप दो तरीके से निकाल सकते हो, डायरेक्ट और शॉर्टकट। डायरेक्ट में क्या हो जाएगा कि डिस्क्रीट सीरीज होती है जहाँ पे हमें फ्रीक्वेंसी भी दी जाए, तो हमें क्या करना है, सिर्फ जो हमारा एक्स है और जो हमारा एफ है मतलब फ्रीक्वेंसी है उन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है और उसे सम ऑफ फ्रीक्वेंसी की से डिवाइड कर देना है, या एन भी बोल सकते हो, वैसे इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो अपॉन में एफ, ठीक है। और ये निकालने के बाद ये हमारा डायरेक्ट मेथड हो गया। जैसे यहाँ पे इसने कर रखा नंबर ऑफ वर्कर्स दे रखे थे और वेजेस दे रखी थी, तो इन दोनों की हमने मल्टीप्लाई की, वहाँ से एफ एक्स आ गया, उसका सम किया और उसे एन जो हमारा फ्रीक्वेंसी था उससे डिवाइड कर दिया, ठीक है। ये हमारा था डायरेक्ट मेथड। अब इसी में ही हम शॉर्टकट मेथड का यूज़ कर सकते हैं। शॉर्टकट मेथड वही जिसमें हम अज्यूम मीन का यूज़ करते हैं, बस यहाँ पे फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो हमने क्या किया, जो हमें वेजेस दे रखी थी उससे हमने क्या अज्यूम मीन माना, उस अज्यूम मीन को हमने जितने वेजेस थे उन सभी से घटाया तो वहाँ से डिविएशन आ गया। अब जो फ्रीक्वेंसी और डिविएशन है उसकी मल्टीप्लाई की, उसका सम टोटल किया और उसे एन से डिवाइड कर दिया, फॉर्मूले में पुट कर दिया। अब आती है कंटिन्यूस सीरीज, जो मतलब कंटिन्यूस जैसे जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, ये हमारी होती है कंटिन्यूस सीरीज जो चलती रहती है। तो इसको हम तीन तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, डायरेक्ट, शॉर्टकट और स्टेप डिवीजन।
ठीक है। तो डायरेक्ट मेथड में क्या होता है, वही नॉर्मली है कि सिग्मा एफ एक्स अपॉन में जैसे हम एफ करते थे एन करते थे वैसे ही है, बस यहाँ पे क्या हो जाएगा एम आ जाएगा, एम होगी यहाँ पे मिड वैल्यू। मिड वैल्यू कैसे निकालोगे भाई, जो हमारी सेंट्रल टेंडेंसी है लाइक जीरो से दस, दस से बीस, उनसे हमें मिड वैल्यू निकालनी है, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमें ये क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है, मार्क्स दे रखे हैं और नंबर ऑफ स्टूडेंट दे रखे हैं। तो अब हमें क्या करना है, इसको हमें डायरेक्ट मेथड का यूज़ करना है। तो वो हमारा होता है सिग्मा एफ एम अपॉन में एन। तो हमें सबसे पहले तो एम चाहिए, मिड वैल्यू चाहिए, उसको कैसे निकालो, इन दोनों का सम करो, जीरो प्लस दस और उसे दो से डिवाइड कर दो, मतलब पाँच आ गया। ऐसे इन सभी को निकालना, वहाँ से एम आ गया, एम की और एफ की मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और उसे एन से डिवाइड कर देंगे। शॉर्टकट मेथड में बस यहाँ पे हमें क्या ले लेना है, एक अज्यूम मीन मान लेना है। कैसे, वहाँ पे हमें एक्स दिया होता था तो हम उससे मानते थे, यहाँ पे हमें सेंट्रल टेंडेंसी मार्क्स के फॉर्म में दी गई है, तो हम क्या करेंगे, मिड वैल्यू निकालिए ना, उससे एक अज्यूम मीन मान लेंगे, इसी में से घटाएंगे, वहाँ से डिविएशन आ जाएगा और फिर उनकी मल्टीप्लाई करके हमारा आंसर आ जाएगा, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। तो हमने क्या किया, मिड वैल्यू निकाली, मिड वैल्यू से हमने एक एज्यूम मीन माना और इस मिड वैल्यू से एज्यूम मीन को घटाया तो वहाँ से हमारा डिविएशन आ गया। फिर डिविएशन की और फ्रीक्वेंसी की मल्टीप्लाई की, वहाँ से सम आ गया और फिर फॉर्मूले में पुटअप कर दिया। अब आता है स्टेप डिविएशन मेथड। जब हम है ना, जो हमारे जो ये सेंट्रल टेंडेंसी होती है, हमारे इंटरवल्स होते हैं, उनके बीच जो डिफरेंस होता है ना, उसको हम यहाँ पे आई से डिनोट करके चलते हैं, वो साइज होता है एक टाइप से, ठीक है, क्लास इंटरवल का। तो हम क्या करते हैं, उसी का यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो बस क्या करना है आपको, इस फॉर्मूले का याद रखना है। देखो यहाँ पे ये दे रखा था, तो तीन चार स्टेप तो हमारे सेम है कि मिड वैल्यू निकाल लो, फ्रीक्वेंसी निकालो और फिर मिड वैल्यू में से का जो मीन मानो और घटाना। बस अब यह क्या करना है कि जो यहाँ पे जो ये आपका डिविएशन आया है ना, इसको आपको इसके जो भी क्लास इंटरवल का डिफरेंस है आई, जिसे हम आई बोल रहे हैं, उससे डिवाइड कर देना, जो जैसे यहाँ पे दस है, और फिर वहाँ से हमें क्या करना है, अभी ये जो डी डैश है हमारा, उससे हम एफ की मल्टीप्लाई करेंगे और फिर फॉर्मूले में पुटअप कर देंगे और यहाँ पे लास्ट में आई से मल्टीप्लाई भी करनी है। अब आता है इंक्लूसिव क्लास एंड, जब वो कंटिन्यूस नहीं, जैसे भाई बीस से उनतीस है, फिर तीस से उनतालीस है, चालीस से उनचास, तो जब आप जब आप एवरेज निकालते हो ना, तो वहाँ पे आपको ज़रूरी नहीं है कि आप नॉर्मली इसको भाई एक्सक्लूसिव सीरीज में कन्वर्ट करो, आप नॉर्मली इनका जोड़ करके और मिड वैल्यू निकाल करके फिर आप इसको सोल्व कर सकते हो। आपका जो जो भी मेथड आपका मन करे, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, शॉर्टकट, ठीक है, स्टेप डिविएशन, वो मेथड। और फिर आता है कॉम्युलेटिव। कॉम्युलेटिव का मतलब होता है एडिशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि हमें जब कई बार लेस देन या मोर देन की फॉर्म में डाटा दिया होता है तो निकालते हैं। जब लेस देन में दिया होता है तो हम क्या करते हैं, हम उसको ऐसे घटा के चलते हैं कि भाई पाँच था, ठीक है, पहले वाला का तो पाँच ही रहेगा, फिर पाँच को सत्रह में से घटाएंगे, फिर अगली वैल्यू आ जाएगी, फिर सत्रह को इकतीस में से घटाएंगे, नेक्स्ट आ जाएगी, तो ये घटता हुआ चलेगा नीचे की तरफ, ठीक है। और ये कैसे बनेगा, भाई लेस देन टेन है तो मतलब जीरो से दस होगा, फिर दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ये बन गया। लेकिन कई बार मोर देन दिया होता है, मोर देन में हमें उल्टा घटाना होता है ऐसे, ठीक है, ऊपर की तरफ, तीस में से अट्ठाईस गया तो दो, फिर अट्ठाईस में से चौबीस गया तो चार, ऐसे, ठीक है। और ये हमारा नॉर्मल बन जाता है। फिर हमें जो भी मेथड हमने सीखे हम उनका यूज़ कर सकते हैं। कई बार हमें मिसिंग की फॉर्म में भी क्वेश्चन दिए होंगे, तो बस इस पर क्या होगा कि हमें यहाँ पे मीन ही दे देगा, हमें डाटा कुछ तो देगा ही, तो हमें वो जो फॉर्मूला लगाते हैं वो लगा देंगे। वहाँ पे जो मिसिंग वैल्यू है वहाँ पे एक्स ए बी जो आप मानना चाहो वेरिएबल मान सकते हो, और फिर फॉर्मूले पुट करोगे वहाँ से आपकी वो मिसिंग वैल्यू आ जाएगी, ठीक है।
तो ये हमारा एक तरीका होता है मीन निकालने का। अब आता है कंबाइंड arithmetic mean. कंबाइंड में क्या होगा कि हम जब हमें एक से ज़्यादा मीन दे रखी हो, ठीक है, तो हमें अगर उनका एक मीन निकालना हो, जैसे यहाँ पे फॉर्मूला देखा जब दो वन टू थे तो हमने नंबर वन के लिए टोटल नंबर ऑफ टर्म और उसी का ही एवरेज मतलब मीन लिया, उसकी मल्टीप्लाई किया, यहाँ तो टोटल नंबर ऑफ टर्म आ गया, क्योंकि हमारा मीन क्या होता है, मीन होता है हमारा टोटल अपॉन में एन। तो अगर हमें टोटल निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे, उसकी मीन की हम एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वही तो कर रखा है, टोटल है, ये दूसरे का टोटल है, उसको नंबर ऑफ टर्म से डिवाइड करोगे तो कंबाइंड मीन आ जाएगा, क्योंकि ऊपर टोटल है नीचे नंबर ऑफ टर्म्स है, तो ये हमारा मीन आ गया। ऐसे ही एक दो तीन हो चार हो कितने भी हो, वैसे हम यहाँ निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मीन हाइट दे रखी है पच्चीस मेल वर्कर की एक फैक्ट्री में, ठीक है, जो इक्कीस इकसठ सेंटीमीटर है, ठीक है, क्या पच्चीस मेल वर्कर, तो एन यहाँ पे पच्चीस हो गया और उनका एवरेज हो गया इकसठ। ऐसे ही हाइट दे रखी है पैंतीस फीमेल की, एन पैंतीस हो गया और उनका एवरेज है अट्ठावन। अब कंबाइंड मीन बोल रहा है तो बस इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इनका टोटल आ जाएगा, इनका करेंगे तो इनका टोटल आ जाएगा, अपॉन में दोनों का सम, ठीक है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। ये हमारा होता है कंबाइंड मीन निकालने का तरीका। अब आता है करेक्टिंग इनकरेक्ट वैल्यू मीन। कई बार क्या होता है कि जब हम मीन निकालते हैं तो कुछ गड़बड़ हो जाता है, जैसे भाई हमने कोई गल, वैल्यू गलत जोड़ दी या जोड़नी नहीं थी वो ले ली, ठीक है, तो उस टाइम पे हम इस मेथड का यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, आपको है ना जो भी आपने गलत जोड़ा है आप उसको लेस कर दो और जो सही जोड़ना था वो ऐड कर। जैसे यहाँ पे सौ आइटम थे, उनका मीन इतना था, मतलब जैसे सौ आइटम है, ठीक है, और उनका मीन हमारा अस्सी है, नंबर ऑफ टर्म मतलब जो टोटल था वो हमें पता नहीं, ठीक है, ये हो गया। तो टोटल यहाँ से हमारा आ जाएगा अस्सी मल्टीप्लाई में हंड्रेड। फिर इसने बोला लेकिन हमने क्या कर दिया, बानवे को ना हमने मतलब हमने उसको बानवे पढ़ लिया उनतीस की जगह पे, तो बानवे को क्या करना है, हमें घटा देना है और उनतीस लेना तो वो जोड़ देना, नंबर ऑफ टर्म तो उतनी ही रहेगी, तो उससे डिवाइड करते हैं, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, करेक्ट मीन आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही दो वैल्यू हो सकती है, तीन हो सकते हैं। अब कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। जैसे अगर हम नेट वगैरह का एग्जाम देने जाते हैं तो वहाँ पे थ्योरेटिकल टाइप में जब एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चन आते हैं तो वहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि जो हमारा डिविएशंस होता है ना, उनका जो सम होता है arithmetic mean से वो हमेशा जीरो होता है, लेकिन अगर उन डिविएशंस का हम स्क्वायर करते हैं उनका जो सम होता है वो हमारा मिनिमम होता है arithmetic mean के केस में, ठीक है। और जो हमारे arithmetic mean होता है उसमें जब एक से ज़्यादा ग्रुप दिए गए हैं तो हम उनका कंबाइन मीन निकाल सकते हैं, जैसा कि हमने पीछे समझा था। और अगर आप arithmetic mean में कुछ ऐड कर रहे हैं, मतलब लेस कर रहे हैं, लगा लो मतलब जैसे ये हमारे पूरे आइटम्स दे रखे थे, तो अगर आप इनमें कुछ भी ऐड सब्ट्रैक्ट करते हो तो उतना ही आप arithmetic mean में ऐड सब्ट्रैक्ट कर, करोगे, क्योंकि इनमें ऐड सब्ट्रैक्ट करने से arithmetic mean पे भी ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। अगर मल्टीप्लाई कर दो मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करोगे तो डिवाइड, ठीक है। और arithmetic mean का जो हमारा ये arithmetic mean है, इसके ऊपर नंबर ऑफ टर्म है, मतलब जो सम है वो, और नीचे एन है, तो हम टोटल निकालने के लिए हम इनके मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला भी हमने देख लिया, ठीक है। तो ये यहाँ पे कुछ अरिथमेटिक। अब आती है arithmetic mean के मेरिट्स डीमेरिट्स की बात। तो arithmetic mean होता है वो सिंपल होता है कैलकुलेट करने में, सभी ऑब्जर्वेशन पर बेस होता है, अलजेब्रिक ट्रीटमेंट भी होता है, मतलब जितना चाहे हम उतनी कैलकुलेशंस कर सकते हैं, रिगिडली डिफाइन होता है, और ये कैलकुलेट करता है, मतलब एक टाइप से कैलकुलेटेड वैल्यू होती है, इसमें पोजीशन वगैरह की जरूरत नहीं, जैसे कि median है, mode है। लेकिन इसकी कुछ डीमेरिट्स, एक तो एक्सट्रीम वैल्यू से ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट होकर चलता है, ठीक है।
और ये है ना ओपन एंडेड सीरीज़ के केस में नहीं निकाल सकते, जहाँ पे एंड, मतलब लास्ट में सीरीज़ हमें ओपन एंडेड दे रखे हो। समटाइम्स जो arithmetic mean होता है वो हमें ऐसे रिजल्ट दे देता है जो कंफ्यूज कर देते हैं, ठीक है। तो उस टाइम जैसे 2.3 इस टाइप से, और इसको ना हम ग्राफिकली कैलकुलेट नहीं कर सकते, जबकि median और mode को हम ग्राफिकली भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। और जहाँ पे वैल्यू मिसिंग हो और हमें कोई डाटा नहीं दे रखा, वहाँ पे इसको निकालना मुश्किल हो जाता है। अब आते हैं वेटेड arithmetic mean. देखो अभी तक हमने निकाला नॉर्मल arithmetic mean, वहाँ पे क्या होता है कि जितना भी डाटा होता है ना उसे हम इक्वल इंपॉर्टेंस देके चलते हैं, लेकिन वेटेड arithmetic mean होता है ना वहाँ पे जितने भी अलग अलग आइटम्स होते हैं उन्हें हम अलग अलग इंपॉर्टेंस देके चलते हैं। तो वहाँ पे हम वेटेड arithmetic mean निकालते हैं। तो क्या करेंगे, डब्लू की जो हमारी एक्स है उससे मल्टीप्लाई करेंगे और डब्लू के सम से डिवाइड करेंगे, ठीक है। जैसे आइटम से वेट था, आइटम से वेट था, इन दोनों के मल्टीप्लाई की, इनका सम किया और डब्लू से इनके सम से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा था वेटेड arithmetic mean. अब बात आती है median. तो median क्या होता है, median होती है मिड वैल्यू, मतलब जो पोजिशनल एवरेज को बताता है। जो median एक टाइप से क्या कहें, median को निकालने के लिए हमें है ना उनको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना होता है। तो median अब आती है इंडिविजुअल सीरीज के केस में, तो क्या करना, नंबर ऑफ टर्म्स में वन जोड़ेंगे और उसे टू से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अब होती है दो प्रकार की सीरीज, एक ओड सीरीज होती है, एक इवन सीरीज। तो ओड सीरीज में तो जो मिडल वैल्यू आइटम की वही हम पहले तो हमें उसे असेंडिंग या डिसेंडिंग में अरेंज करना, फिर जो मिड वैल्यू होगी वही हमारा आंसर हो जाएगा। जबकि इवन में हम उसे वन करेंगे और फिर ऐड करेंगे। देखो जहाँ पे ओड नंबर सीरीज है तो नौ है तो जो पाँच होगी वो हमारा आंसर है। और आप ऐसे भी निकाल सकते हो भाई एन प्लस वन मतलब नौ है तो नौ में एक जोड़ा उसे दो से डिवाइड किया तो अठारह, मतलब फिफ्थ टर्म क्या है हमारी अठारह। अब इवन नंबर सीरीज में भी वही करना है कि कितने हैं यहाँ पे आठ, आठ में एक जोड़ा तो क्या हो गया नौ, नौ को दो से डिवाइड किया तो कितने आ गए साढ़े चार। अब क्या करना है, हमें चौथी भी टर्म लेनी है असेंडिंग और या डिसेंडिंग ऑर्डर जो आप चाहो उसमें अरेंज करने के बाद, और पाँचवीं उन दोनों को जोड़ के और दो से डिवाइड करना है, ठीक है। तो ये हमारा तरीका। अब बात आती है डिस्क्रीट सीरीज। डिस्क्रीट सीरीज में क्या होगा, पहले तो वही जैसे हमने पहले किया है कि हमें साइज़ निकाल लेना है कि मतलब कौन सी टर्म है वो, और उसके लिए डिस्क्रीट सीरीज में हमारे पास है ना क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होना जरूरी है। और हमने पढ़ा था क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है हमारा सम टोटल। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, ऐड करते हैं, जैसे दो पहले का तो दो ही रहेगा, फिर सात, फिर सत्रह, ऐसे चलता जाएगा ये, मतलब पहले दो, पहले ही तो पहले, फिर दो, फिर अगली तीन रो, मतलब फिर अगली चार रो, ऐसे चलता जाएगा, ठीक है। मतलब एक टाइप से करना, यहाँ वाले में अगले जोड़ देना, इस वाले में अगली, इस वाले में अगली, ये आसान हो जाता है, ठीक है। और फिर जो लास्ट में सम आए उसको उसमें एक जोड़ के दो से डिवाइड कर दिया तो वहाँ से हमारा है थर्टी टर्म। तो थर्टी टर्म हमारी ना तो नाइनटीन में, वो आ रही है हमारी थर्टी नाइन में, तो ये हमारी होगी मिड वैल्यू, ठीक है। फिर मिड वैल्यू के सामने हमारा क्या है एक्स सोलह, तो सोलह हमारा median हो जाएगा। अब आती है कंटिन्यूस सीरीज, जहाँ पे हमें क्लास इंटरवल दिया हो तो वहाँ पे हमें ये फॉर्मूला याद होना जरूरी है। एल वन होता है lower class limit, N by two मतलब जो नंबर ऑफ टर्म है उनका हाफ, इसमें से क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी घटाएंगे और उसे फ्रीक्वेंसी से डिवाइड करेंगे और क्लास इंटरवल के डिफरेंस से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे यहाँ पे हमें मार्क्स दे रखे हैं और नंबर ऑफ स्टूडेंट दे रखे हैं, तो सबसे पहले तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, जैसे निकाल छः है, फिर ये अठारह हो गया, फिर अठारह में सत्रह जोड़ दिया, फिर ऐसे ऐसे आप ऐड करते जाओगे। तो अब नंबर ऑफ टर्म सौ, सौ को हमने दो से डिवाइड किया तो क्या आया फिफ्टी टर्म।
तो फिफ्टी टर्म हमारी आ रही है इसमें, तो ये हमारी मिड वैल्यू हो गई। इससे ऊपर जो हमारा होगा ना वो हमारा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होता है। इसके साथ वाले हमारी फ्रीक्वेंसी और इसी के साथ वाला हमें क्लास इंटरवल लेना है। तो बस क्लास इंटरवल हमारा पंद्रह है, फ्रीक्वेंसी हमारा तीस है और एन बाई टू मतलब पचास आ गया और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमारा ऊपर होता है, ठीक है। तो वो हमने क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ले लिया और इंटरवल इन दोनों के बीच का डिफरेंस है वो है पाँच, उससे मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारा median आ गया, ठीक है। तो और जब लेस देन और मोर देन हमें दिया होता है, याद रखना जो फ्रीक्वेंसी होती है ना वो हमेशा ही क्यूमुलेटिव होती है, तो उसे हमें नॉर्मल में कन्वर्ट करना होगा। तो ये हमारी क्यूमुलेटिव थी, इससे हमने नॉर्मल में कन्वर्ट किया जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं, और फिर जैसे जो फॉर्मूला हम पीछे पढ़ के हैं वैसे ही करना है, ठीक है। लेकिन अगर आपको इंक्लूसिव सीरीज दे रखी हो तो median और mode के केस में हमें इंक्लूसिव सीरीज को एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करना जरूरी हो जाता है। arithmetic mean में तो ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो लोअर लिमिट होती है ना उसमें हम जीरो पॉइंट फाइव को घटा देते हैं और जो अपर लिमिट होती है अपर क्लास लिमिट उसमें हम जीरो पॉइंट फाइव को जोड़ देते हैं, ठीक है। तो इससे हमारी नॉर्मल बदल जाता है, फिर सेम वही प्रोसेस हमें यूज़ करना है। अनइक्वल क्लास इंटरवल हो मतलब डिफरेंस अजीब सा ही हो, कहीं पे दो है कहीं पे पाँच है, तो हमें क्या करना है उनको ऐसे डिफरेंस के अकॉर्डिंग चेंज करना है जिससे उनका जो डिफरेंस है ना वो बराबर हो जाए, ठीक है। जैसे यहाँ से दस से हमने बीस में चेंज किया, फिर बीस से तीस, तीस से चालीस में और चालीस से ऑनवर्ड, तो वहाँ पे जितने बीच के थे उनको ऐड करके हमने इसको नॉर्मल एक क्लास इंटरवल में बना दिया, क्योंकि अभी तक तो ये क्या था, अनइक्वल था, ठीक है। फिर मिड वैल्यू से जहाँ पे हमें मिड वैल्यू पहले से दे रखी और फ्रीक्वेंसी दे रखी हो तो arithmetic mean निकालना होता तो हम इसको आसानी से निकाल देते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें median निकालना है तो सबसे पहले हमें मिड वैल्यू का यूज़ करके लोअर मतलब अपर और लोअर लिमिट निकालनी होगी। तो इसको निकालने का फॉर्मूला होता है और उसको आपको याद रखना है कि जो हमारी मिड वैल्यू है उसमें से उन दो का जो क्लास इंटरवल का जो डिफरेंस है उसका हाफ एक बार घटाना और एक बार जोड़ना है, ठीक है। और ये जो आई की आप बात करो वो क्या होगा, दो दो जो मिड वैल्यू थी उनका बीच का डिफरेंस, ठीक है। फिर सेम वही प्रोसेस हमें यूज़ करना है और अगर मिसिंग होगा तो आप नॉर्मल यूज़ कर सकते हो। अब बात आती है ग्राफिकल लोकेशन ऑफ मीडिया। जब ग्राफ के फॉर्म में हमें इसे निकालना हो तो हम ओगिव कर्व का यूज़ करते हैं, ठीक है। ओगिव कर्व को यूज़ करते हैं तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो लेस देन या मोर देन में कन्वर्ट करोगे, फिर वही एन बाई टू term निकाल लोगे तो देखो, और फिर वही उसको पुट कर देंगे। तो देखो ये मार्क्स थे, नंबर ऑफ स्टूडेंट थे, सबसे पहले उन्हें लेस देन में या मोर देन आपका जो मन करे उसमें कन्वर्ट किया, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आ गई। फिर इसको यहाँ पे हमने पुटअप किया। अब जो एन बाई टू टर्म थी वो हमारी थी to forty five, forty five हमारा यहाँ पे आ रहा है, तो वो लेस देन थर्टी मतलब थर्टी से कम है हमारा median, और कहाँ पे है अब थर्टी सिक्सटी वाली हमारी कौन सी वो बन रही है, तो वो हमारा दिखा रहा है यहाँ पे फोर्टी फाइव, ठीक है, क्योंकि फोर्टी फाइव टर्म थी ना, फोर्टी फाइव हमारी टर्म यहाँ पे है, तो जहाँ पे कटिंग वो हमारा median होगा, ठीक है। तो ये हमारा ऐसे बनता है लेस देन और मोर देन हमारा लेफ्ट से राइट की तरफ बनता है और ये हमारा राइट से लेफ्ट की तरफ बनता है, ठीक है।
अब दोनों को मिला दे तो हमें एक्चुअल median वैल्यू पता चल जाती है, ठीक है। अब बात आती है इसके मेरिट्स मेरिट्स या डिमेरिट। ये आसान है कैलकुलेट करना, ठीक है, आसानी से हम समझ सकते हैं इसको, और ये एक्सट्रीम वैल्यू से भी अफेक्ट नहीं होता, ग्राफिकली भी कैलकुलेट कर सकते हो, और बहुत ज़्यादा सुटेबल होता है डील करने में क्वालिटेटिव फैक्ट्स वगैरह जैसे ब्यूटी, इंटेलिजेंट वगैरह से। और मोस्ट अप्रोप्रिएट एवरेज है ओपन एंडेड के केस में, जहाँ पे arithmetic mean हमारा यूज़ नहीं हो पाता वहाँ पे geometric mean सुटेबल होता है और रिगिडली डिफाइन होता है। लेकिन कुछ डिमेरिट्स भी, तो इसको हमें ना असेंडिंग डिसेंडिंग में अरेंज करना पड़ता है, जो एवरेज में इतनी ज़रूरत नहीं होती, और ये सारे ऑब्जर्वेशंस पर भी बेस नहीं होता, ठीक है। और ना ये बार बार हम इस पर एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट कर सकते हैं जैसे arithmetic mean पर कर सकते हैं। और it can't be computed exactly where is the number of item in the series is even, और मतलब एग्जैक्टली वहाँ पे कैलकुलेट नहीं होता जहाँ पे नंबर ऑफ टर्म इवन हो वहाँ पे हमें ऐड करना पड़ता है, फिर डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। और जहाँ पे स्मॉल या लार्ज सैम्पल टेस्ट होता है वहाँ पे भी इसको निकालना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो हम एक ओवरव्यू सा ही पढ़ रहे हैं, ज़्यादा डीप में नहीं निकाल के दिखा रहे हैं। न्यूमेरिकल अगर आपको फिर भी डीप में पढ़ना हो तो आप बता सकते हैं। पार्टीशन सॉरी पार्टीशंस वैल्यू एक क्वार्टाइल्स, डिसाइल, परसेंटाइल। जैसे अभी हम निकाल रहे थे एन टर्म, तो हम जैसे N plus one divide by two करते हैं। अभी यहाँ पे क्वार्टाइल मतलब जो चार इक्वल पार्ट्स में बांटे, डिसाइल जो टेन इक्वल पार्ट में बांटे, परसेंटाइल जो सौ इक्वल पार्ट्स में बांटे, परसेंट मतलब एक परसेंट इक्वल टू हंड्रेड होता है ना वैसे, ठीक है, one percent is one by hundred. तो क्वार्टाइल मतलब क्यू से दिखाएंगे, डिसाइल डी से और परसेंटाइल को पी से। तो निकालने का तरीका सेम ही है जैसे हम पीछे पढ़ के आए हैं कि डिस्क्रीट सीरीज में तो हम वन ऐड करेंगे और कंटिन्यूस सीरीज में नॉर्मल। तो यहाँ पे अब आप क्वाड्रेटिक निकाल मतलब क्वार्टाइल निकाल रहे हो तो यहाँ पे चार से डिवाइड करोगे, और डिसाइल निकालोगे तो टेन से, और परसेंटाइल तो है हंड्रेड से। और अब यहाँ पे वन निकाल रहे थे तो कोई मल्टीप्लाई की जरूरत नहीं, लेकिन थ्री क्वार्टाइल थ्री निकालोगे तो तीन से ही मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। और नाइन निकालोगे तो नाइन से, जितने भी परसेंटाइल डिसाइल निकालना है उतने से ही मल्टीप्लाई करके चलना पड़ेगा। और यहाँ पे वही सेम फॉर्मूला है, बस यहाँ पे किसका यूज हो जाएगा, जैसे हम यहाँ पे क्वार्टाइल का निकाल रहे थे तो क्वार्टाइल्स का ही मतलब फॉर्म आएगा एन बाई फोर, डिसाइल का हो तो डिसाइल आएगा, परसेंटाइल का हो तो परसेंटाइल का। जैसे यहाँ पे हमें निकालना है और इंडिविजुअल सीरीज दे रखे तो ये हमारा एक्स हो गया, ठीक है। तो नंबर ऑफ टर्म हमारी कितनी है, ग्यारह, ग्यारह प्लस वन मतलब करेंगे, डिस्क्रीट सीरीज है ना नॉर्मली, तो कितना हो जाएगा बारह, बारह अपॉन में दो, तो बारह अपॉन में चार करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें क्वार्टाइल निकालना है, ठीक है। तो थ्री वाले टर्म हमें ले लेनी है क्योंकि इसे हमें पहले असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। छब्बीस हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो ऐसे ही हमें इन्हें करना है। थर्ड वाले पूछे, फोर्थ वाले पूछे, जितने वाले पूछे तो उसी के अकॉर्डिंग, जैसे यहाँ पे सेवेंटी वाले पूछे थे तो सेवेंटी से मल्टीप्लाई किया। डिस्क्रीट सीरीज में क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का यूज होगा जैसा हम पीछे पढ़ के, सेम है, बस थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है कि यहाँ पे हमें परसेंटाइल है तो हंड्रेड, क्वार्टाइल है तो टेन। एक बात और याद रख लेना यहाँ पे, जैसे ये है हमारा, हम डिवाइड करते हैं तो ये पूरा फिफ्टी फिफ्टी होता है, इधर भी फिफ्टी होता है, इधर भी फिफ्टी होता है, ये बीच वाले से। और ये कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव होगा, ये भी ट्वेंटी फाइव होगा, ये भी ट्वेंटी फाइव होगा, ये भी ट्वेंटी फाइव होगा। यहाँ पे हमारा क्वार्टाइल वन होता है, यहाँ पे क्वार्टाइल टू, टू जो हमारा मिड होता है, यहाँ पे क्वार्टाइल थ्री होता है, ठीक है। तो ये हमारे क्वार्टाइल को रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है। न्यूमेरिकल फॉर्म का कई बार बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाता है, तो वहाँ पे आप इसको समझ सकते हो। अब ये न्यूमेरिकल, अब आती है ग्राफिकल लोकेशन। तो जैसे हमने median की की थी वैसे आप इसकी ग्राफिकल लोकेशन को कर सकते हो। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी है और जो भी क्वार्टाइल है उसका टर्म निकालना है और फिर इसको ग्राफ में पुट कर देना। ओगीव का यूज़ हम यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। लेस देन मोर देन में कन्वर्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। अब बात आती है मोड। मोड क्या होता है? मोड हमारे एक सेंट्रल टेंडेंसी जो पोजिशनल एवरेज को बताता है। और ये क्या होता है, जो मोड हमारे वो वैल्यू होती है जो बार बार फ्रीक्वेंटली अकर होता है, ठीक है। तो जैसे इंडिविजुअल सीरीज के केस में जैसे यहाँ पे आठ आठ बार बार आ रहा है तो हमारा आठ आंसर हो गया। और डिस्क्रीट सीरीज के केस में भी वही कि जहाँ जो हाईएस्ट वैल्यू है जैसे इसके तो ये हमारा आंसर हो गया। अब आती है डिस्क्रीट सीरीज में भी दो मेथड होते हैं, एक इंस्पेक्शन मेथड, एक ग्रुपिंग मेथड। इंस्पेक्शन मेथड में जिसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी वो हमारा आंसर होगा, जैसे इसकी वैल्यू दस थी तो ये हमारा एक सौ चालीस आंसर। लेकिन ग्रुपिंग मेथड क्या होता है कि जब कई बार हम डिफरेंस नहीं कर पाते कि यही हमारा आंसर होगा या नहीं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा क्लोज क्लोज जैसे चौबीस पच्चीस है तो हम ये नहीं कहीं बारह या तेरह, उस टाइम पे बात आती है। तो ग्रुपिंग मेथड में क्या होता है कि छः कॉलम होते हैं, याद रखना ग्रुपिंग मेथड में छः कॉलम होते हैं, उनका हमें यूज़ करना है। पहले कॉलम में तो जो हमें मतलब फ्रीक्वेंसी दी गई है उसमें हमें मैक्सिमम पे मार्क करना, दूसरे में पहले और दूसरे का टोटल, तीसरे में पहले वाले को छोड़कर और दूसरे तीसरे का टोटल, फिर ऐसे चौथी में तीन, स्टार्टिंग की तीन का, फिर फिफ्थ में हमारी पहली वाले को छोड़कर बची हुई तीन का, सिक्स्थ में पहली वाली दो का, इस टाइप मतलब पहली वाली दो को छोड़कर उन बची हुई का, ये करना है। फिर हमें एक टेबल बनानी है और उसे बोलते हैं हम एनालिटिकल टेबल। आप इसको समझेंगे जब एक न्यूमेरिकल करोगे। देखो यहाँ पे हमें दिया गया एक्स और एफ, तो हमें ज़्यादा समझ नहीं आ रहा था तो हमने इसको ग्रुपिंग मेथड की हेल्प से सोल्व किया, ठीक है। बाई मॉडल मेथड भी बोलते थे कई बार इसको। तो यहाँ पे एक्स था, यहाँ पे एफ था, तो हमने इसको हाई किया क्योंकि ये हाई था तो इसको हमने गोला किया। अभी सेकंड कॉलम में पहले और दूसरे का टोटल होगा, ठीक है, फिर तीसरी चौथी का, फिर चौथी पाँचवीं का, पाँचवीं छठी का, छठी सातवीं का, ऐसे कर लिया। जो बच जाता है वो बच जाएगा, उसका कोई वो यूज़ नहीं है। फिर तीसरी में पहली वाले को छोड़ना और दूसरी तीसरी का, तीसरी चौथी का, ऐसे करके ले लेना है। और फिर चौथी वाले में पहली तीन का, ठीक है, फिर अगली तीन, फिर अगली तीन, और चौथी फिर जो पाँचवा आएगा ना उसमें पहली छोड़ देनी, दूसरी तीसरी चौथी, और फिर जो सिक्स होगा उसमें पहले दो को छोड़ के तीसरी चौथी पाँचवीं, तीसरी चौथी पाँच, छठी सातवीं आठवीं, आठवीं नौवीं दसवीं। फिर एनालिटिकल टेबल बनाएंगे ना तो उसमें एक साइड तो हमें एक्स को दिखाना है और इनको नाम देना है, क्योंकि छः कॉलम होते हैं ना, छः। तो अभी यहाँ पे ये देखना है कि मैक्सिमम यहाँ पे हमारा पच्चीस था, ठीक है। तो वो पच्चीस है, वो किसमें आया? तेरह में, तो वो फिर यहाँ पे चवालीस है, वो किसमें है? ग्यारह और बारह में, तो ग्यारह और बारह को टिक कर दोगे। उनचास किसमें है? बारह और तेरह में, तो बारह और तेरह को फिर गिन लेना है, जिसमें मैक्सिमम टिक आया है ना वो उसी की फ्रीक्वेंसी हमें ले ले, मतलब उसी का वो ही हमारा आंसर होगा। तो पाँच आया बारह पे, तो बारह हमारा आंसर हो जाएगा, वो हमारा मोड है। कंटिन्यूस सीरीज के केस में इसका एक फॉर्मूला होता है, वो हमें याद, lower limit F one minus F zero upon में two F one minus F zero minus F two multiply I, I मतलब जो क्लास इंटरवल के बीच का डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे देखो वेजेस है, नंबर ऑफ वर्कर्स है, तो नॉर्मल बस वही है, मैक्सिमम क्या है तीस, तो ये हमें लेना है। तो ये हमारा देखो इससे पहले जो होगा वो हमारा एफ जीरो होगा, ये हमारा एफ वन है, और इससे अगला वाला हमारा एफ टू होगा, और ये हमारा लोअर लिमिट होगा। बस फॉर्मूले में पुट करना है और हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है कि बाई मॉडल हो जाता है, मतलब वो बहुत ज़्यादा एक जैसे से लगते हैं, तो वहाँ पे हम ग्रुपिंग मेथड का यूज़ करके चलते हैं, ठीक है। तो ग्रुपिंग मेथड वही है जैसे हमने पढ़ा था, बस यहाँ पे ये इंटरवल है, तो लास्ट में टेबल बनने के बाद जिस क्लास इंटरवल का हमें पता चलेगा उस पर हमें इसी फॉर्मूले का यूज़ करना होगा जो हम पीछे पढ़ के आए हैं, ठीक है। अब बात आती है कि जो हमने मीड पढ़ लिया, मोड पढ़ लिया, ठीक है, मीडियन, तो अब मोड का भी तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा, तो यहाँ पे हम हिस्टोग्राम का यूज़ करते हैं ग्राफिकली लोकेट करने के लिए। बस वही मार्क्स है, नंबर ऑफ स्टूडेंट है, उन्हें हम ग्राफिकली दिखा देंगे और फिर फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, जो वैल्यू आएगी उसको हमें यहाँ पे दिखाना है, ठीक है। मतलब ये और ये मिला है इसके कोने को उसके कोने से, और जो बीच में वैल्यू काटे वो हमारा आंसर है, वो हमारी क्या है, मोड की वैल्यू है। बस आपको फॉर्मूला याद होना जरूरी है। अब इन तीनों के बीच में रिलेशन की बात आती है, मीड मोड मीडियन में क्या रिलेशन होता है, तो जो हमारा मोड होता है ना उसको हम जेड से दिखाते हैं और वो हमारा इक्वल होता है three median minus two mean, ठीक है। अब मोड के क्या फीचर्स हैं, तो ये आसानी से समझ सकते हैं, एक्सट्रीम वैल्यू से भी अफेक्ट नहीं होता, ग्राफिकली भी निकाल सकते हैं, ओपन एंडेड सीरीज में भी ये यूजफुल हो जाता है, जितनी फ्रीक्वेंसी होती है उन सभी की ज़रूरत नहीं इसकी कैलकुलेशन के लिए, ठीक है। एक ये ट्रू रिप्रेजेंटेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होता है, क्योंकि वो ही फ्रीक्वेंसी लेनी है नॉर्मल जो चार बार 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 आ रही है, लेकिन डीमेरिट्स है, एक तो एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट नहीं हो सकता, बार बार कैलकुलेशन नहीं हो सकती। दूसरा बाई मॉडल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, इतनी लेंथ के लिए बहुत बड़ी कैलकुलेशन हो जाती है, सभी आइटम्स पर बेस नहीं होता, रिगिडली डिफाइन है, बहुत मुश्किल से पूरी तरह डिफाइन हो पाता है, ना कोई मैथमेटिकल इसकी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो ये इसकी कमियाँ थी। अब बात आता है, हमने पढ़ लिया पूरा मोड, मीडियन और arithmetic mean. अब आता है geometric mean. Geometric mean क्या पढ़ा था हमने, एनथ रूट होता है, ये मैथमेटिकल एवरेज होता है हमारा, ठीक है। तो geometric mean का ये हमारा फॉर्मूला दे रखा है, जैसे यहाँ पे हमें दो आइटम दे रखे थे तो उनका मल्टीप्लाई किया, उनका रूट किया, तो थर्टी सिक्स का रूट क्या होता है सिक्स, ठीक है। और कई बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा बड़े बड़े आइटम्स हो जाते हैं, तो वहाँ पे हम इसको नॉर्मली निकाल पाते हैं, वहाँ पे हमें क्या इसका यूज़ करना पड़ता है, लॉग का, ठीक है। तो geometric mean ये था, इसका लॉग लेना है दोनों साइड, तो लॉग याद रखना, जैसे लॉग एम अपॉन में एन है तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड में होता है तो घट जाता है, log M minus log एन, ठीक है। तो ये हो जाएगा। फिर हमें क्या करना है, उसको नॉर्मल करने के लिए एंटी लॉग लेना है। तो इस तरह से हमें क्या करना है, इसका एंटी लॉग ले लेना है। तो ये टेबल हमें पीछे दी गई है, वहाँ से हमें इनकी वैल्यूज़ को निकालना है। तो इंडिविजुअल सीरीज में हमारा ये फॉर्मूला हो जाता है। जैसे यहाँ पे एक सीरीज दी गई, यहाँ पे हमने उन वैल्यूज़ को लिखा, फिर हमने इन सभी की वैल्यूज़ को कहाँ से लिया, टेबल से। ये टेबल में देखी हमने ये वैल्यूज़ और फिर उनका सम टोटल किया, उसको एन से डिवाइड किया, जो वैल्यू आई उसका एंटी लॉग लिया, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो लॉग वाली टेबल है जो हमारी लोगैरिथम की, वो हमें पीछे दी गई, हमें यहाँ से उन वैल्यूज़ को लेना होता है और फिर उसका एंटी लॉग भी देखना होता है। एंटी लॉग हम उल्टा देखते हैं, ठीक है। तो ये हमारा तरीका था। डिस्क्रीट सीरीज में भी बस एफ आ जाता है और कुछ नहीं होता, सेम ही प्रोसेस होता है, बस एफ से मल्टीप्लाई करके लॉग की वैल्यू निकाल के एफ से मल्टीप्लाई करके फिर उसे उनके एन से डिवाइड करना है। कंटिन्यूस सीरीज में यहाँ पे एम आ जाए क्योंकि मिड वैल्यूज निकाल लेते हैं। फिर कंबाइंड कंबाइंड geometric mean जब एक से ज़्यादा जब हमें आइटम्स दे रखे तो वहाँ पे जैसे हमने कंबाइंड arithmetic mean निकाला था वैसे कंबाइंड geometric mean है, ठीक है। फिर स्पेशल यूज़ है geometric mean का, कहते हैं geometric mean है ना जनरली यूज़ होता है फाइंड करने में एवरेज परसेंटेज जो इंक्रीज हो रहा है किसी भी पॉपुलेशन में, प्राइसेस में, सेल में, पॉपुलेशन में या नेशनल इनकम में। जो geometric mean होता है ना वो मेजर करता है क्या चेंज आ रहे हैं, ठीक है। ये स्पेशल एप्लीकेशन है इंडेक्स नंबर, किसकी, इंडेक्स नंबर की एप्लीकेशन है। जो एवरेज होता है ना वो बहुत ज़्यादा सुटेबल होता है जहाँ पे लार्ज वेट दिया जाता है, ठीक है, छोटे छोटे आइटम्स को, और जहाँ पे स्मॉल वेट दिया जाता है लार्ज आइटम्स को। जैसे यहाँ पे डिकेड दे रखा है, परसेंट राइज दे रखा है, और मतलब ये हमें बता रखा था, तो हमने क्या किया, बस वही जितना परसेंटेज राइज हुआ वो लिया, फिर उसकी लॉग वैल्यूज़ ली और उनको उस टेबल में पुटअप कर दिया, ठीक है। एक हम निकालते हैं average rate of growth of population. तो ये क्या करता है, हमारी हेल्प करता है। जिसको निकालने का फॉर्मूला हमारा P N is equal to P zero bracket one plus R upon power के एन। तो आर तो हो गया एवरेज रेट ऑफ ग्रोथ, कितनी ग्रोथ हो रही है, N number of year. P zero होता है बिगनिंग का पीरियड, जो बिगनिंग में जो वैल्यू थी, और पी एन होता है एंड में जो वैल्यू थी, ठीक है। और फिर लास्ट में जाके वही लॉग लेना होता है, ये हमारा इसका फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपको ना लॉग टेबल देखना आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। उसको हम अलग से वीडियो में समझेंगे। फिर बात आती है मेरिट डीमेरिट। तो रिगिडली डिफाइन होता है, सभी आइटम्स पर बेस होता है, सुटेबल एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के लिए लेस वेट देता है बड़े बड़े आइटम्स को, और मेरिट्स होती है सैम्पलिंग स्टेबिलिटी की, बेस्ट मेजर है रेशियो ऑफ चेंज का, और एक्सट्रीम आइटम से बहुत मुश्किल से ही अफेक्ट होता है, मतलब अच्छा मेथड है ये, ठीक है। डीमेरिट्स क्या है, ये डिफिकल्ट है कैलकुलेट करना, ठीक है, मतलब लॉग और एंटी लॉग की वैल्यूज़ को बार बार। और geometric mean होता है ना उसको हम कैलकुलेट नहीं कर सकते अगर हमें सही भी आइटम की वैल्यू ना पता, मतलब सारे आइटम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, ठीक है। और ये है ना कहते हैं it may be a value which does not exist, ये ऐसी वैल्यू भी हो सकती है जो सीरीज में नहीं है। और अगर एक वैल्यू है ना जीरो, ठीक है, geometric mean भी क्या बन जाता है जीरो, ठीक है। और एक आ, मतलब अगर if one item is negative value तो geometric mean क्या हो जाता है इनडिटर्मिनेट, हम उसको निकाल ही नहीं पाते। फिर आता है हार्मोनिक। हार्मोनिक मतलब ये भी एक मैथमेटिकल है लेकिन रेसिप्रोकल होता है। पहले लगा लो हमने नॉर्मल मीन निकाल लिया, उसका भी रेसिप्रोकल मतलब टू टाइम्स रेसिप्रोकल करना पड़ता है हमें यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा इसका फॉर्मूला होता है।
तो ओके, ये इंडिविजुअल सीरीज है, यहाँ पे नॉर्मल बस रेसिप्रोकल करना है, वैल्यूज आ जाएँगी। सो और तो कुछ नहीं है, बस यहाँ पे डिवाइड करना थोड़ा लेंथी प्रोसेस हो जाता है, बार बार उसको करना। यहाँ पे बस एफ आ जाता है और उसमें हमारा एम आ जाता है, तो ये हमारा नॉर्मल था। वेटेड arithmetic mean में बस डब्लू आ जाता है एन की जगह पे, जहाँ पे हम अलग अलग वेट दे के चलते हैं। अब बात आती है जो Harmonic mean है वहाँ उसका कहाँ कहाँ यूज़ होता है, तो इसका लिमिटेड ही यूज़ होता है जहाँ पे speed time price ratio involve होते हैं उनको निकाल, ठीक है, जैसे एवरेज स्पीड निकालनी हो या फिर वो निकालना हो। अब बात आती है कौन सा बेटर है भाई, Harmonic mean या arithmetic mean, दोनों के बीच में चॉइस। तो हर अपनी अपनी जगह पे तो दोनों ही सुटेबल होते हैं, हम एक को मतलब अच्छा नहीं बोल सकते, ठीक है। लेकिन अगर बात करें तो arithmetic mean हमारा अच्छा होता है नॉर्मल केसेस में, ठीक है। अब बात आती है जो हमारा Harmonic mean है उसकी मेरिट्स, तो रिगिडली डिफाइन होता है, सभी ऑब्जर्वेशन पर बेस्ड होता है और अल्जेब्रिक ट्रीटमेंट हम इसका कर सकते हैं। और अगर मतलब इनमें जो प्रॉब्लम होती है टाइम रेट वगैरह की वो आसानी से निकाली जा सकती है। लेकिन डीमेरिट्स क्या है, समझना मुश्किल है, कैलकुलेट करना मुश्किल है, ठीक है, मोर वेट देता है छोटे छोटे आइटम्स को, और ये इसकी जो वैल्यू है ना उसको हम कंप्यूट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर दोनों पॉजिटिव है या नेगेटिव आइटम्स है सीरीज़ में, ठीक है, या कोई आइटम जीरो है। अब बात आता है arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean में रिलेशन। तो जो geometric mean होता है ना वो हमारा अंडर रूट होता है, मतलब किसका, arithmetic mean और Harmonic mean का रूट होता है, ठीक है। तो देखो दो आइटम मान लिया, दो नंबर मान लिया हमने ए और बी, तो देखो arithmetic mean होगा दोनों का total divide by two, geometric mean होगा उनका रूट, और Harmonic mean क्या होता है भाई रेसिप्रोकल, तो उसका फॉर्मूला ये होता है टू ए बी अपॉन में ए प्लस बी, ठीक है। तो ये हमारे geometric mean का फॉर्मूला याद रख सकते हो। geometric mean होता है हमारा arithmetic mean मल्टी Harmonic का रूट, ठीक है। और याद रख लेना जब अलग अलग साइज होता है ना जो भी हमारे वैल्यूज उनका, तो arithmetic mean हमारा बड़ा होता है ज्योमेट्रिक, ज्योमेट्रिक हमारा हार्मोनिक, मतलब geometric mean हमेशा बीच में ही होता है, अगर वैल्यूज इक्वल है तो वो इक्वल ही होंगे। अब बात आती है डिस्क्रीट सीरीज, मतलब जब सिमेट्रिकल या सिमेट्रिकल की बात आती है तो क्या रिलेशन होता है, तो जहाँ पे सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है वहाँ पे तीनों बराबर होते हैं एक दूसरे के। जहाँ पे है ना पॉजिटिवली स्क्यूड होता है वहाँ पे हमारा मीन median से ज़्यादा, median हमारा mode से, और जहाँ पे नेगेटिवली स्क्यूड होता है वहाँ पे mode ज़्यादा median से, median ज़्यादा मीन से, और median तो वैसे बीच में ही आता है। तो ये हमारा पूरा चैप्टर था Central टेंडेंसी का। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.